सो गाइज, ये है अपने फोल्डिंग ब्रैकेट चैनल। अब ये कुछ इस तरीके से ऑपरेट होती हैं और फिर से इसको क्लोज करने के लिए इस बटन को पुल करना है, यानी कि खींचना है, तो ये इस तरीके से क्लोज हो जाती हैं। अब आपको इसको लगाते वक्त क्या क्या बातें ध्यान में रखनी है ये मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ। जब भी आप इसको फिट करो तब आपको ये सुनिश्चित होना चाहिए कि ये जो चैनल है इस तरीके से क्रॉस बिल्कुल भी नहीं लगनी चाहिए, एक एम एम भी यह क्रॉस नहीं लगनी चाहिए। सो गाइज, ये इस तरीके से क्रॉस ना लगे इसके लिए कंपनी ने हमको यहाँ पर ये होल दिया है। हमको क्या करना है कि स्क्रू इसके सेंटर में लगाना है। बाई चांस थोड़ा भी क्रॉस हो जाता है तो हम इसको इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। इसके लिए ये स्क्रू इतना लंबा दिया है, सॉरी स्क्रू क्या, ये होल इतना लंबा दिया है, तो आपको ये बात थोड़ी ध्यान रखनी है। तो चलिए अब हम इसको फिट कर देते हैं। सो गाइज, अगर आपको कभी ऐसा लगे कि जो ग्रिप है वो थोड़ी लूज है तो आपको क्या करना है कि उस ग्रिप में उस, इस तरीके से ग्रिप के साइड में साइड में इस तरीके से आपको कील मार देनी है। इस तरीके से कील मार देनी है तो फिर वो ग्रिप घूमेगी नहीं। अगर आपको लगे कि थोड़ी ग्रिप लूज है तभी ये करना है, वरना स्क्रू टूट भी सकता है। और जो भी आप स्क्रू मारो ये ध्यान रखना कि वो स्क्रू का जो हेड है वो बड़ा होना चाहिए। स्क्रू का हेड बड़ा होना चाहिए, इस होल से वह आर पार नहीं निकलना चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है।
ऐसे टूल्स आपको रखने हैं, ये काफ़ी मस्त काम आते हैं ऐसी जगह पर। आपको भी इसी तरीके से ये एकदम राइट एंगल में फिट करनी है। अगर ये क्रॉस हुआ तो फिर अच्छे से फिट आप नहीं कर पाओगे और काफ़ी ज़्यादा आपको दिक्कत होगी जब आप फाइनल इसको फिटिंग करोगे तब। अब गाइस आप ये सोच रहे होंगे कि मैंने ऊपर वाले स्क्रू को हथौड़े से मार दिया और नीचे वाले स्क्रू को डिसमिस से टाइट कर रहा हूँ, तो मैं आपको बता दूँ कि ऊपर ऊपर जो है डिसमिस इस तरीके से अंदर भी नहीं आ रहा है, इसके लिए वहाँ पर मैंने वो वाली ट्रिक यूज़ की। अगर यहाँ पर भी आपको लगे कि स्क्रू ज़्यादा टाइट है तो फिर आप इसको मार दीजिए, क्योंकि वरना स्क्रू टूट जाएगा। सो गाइज यहाँ पर ये वाला टॉप फिट होने वाला है। अब इसमें हमने क्या किया है कि ये आप देख सकते हो ये पट्टी हमने मारी है, तो ये हुआ क्या, सामने से डेढ़ का भी हो गया। और इस पट्टी को मारने का एक फ़ायदा ये भी हुआ कि इस चैनल पर अगर हम डायरेक्ट पौने का ही डायरेक्ट अगर पौने का ही पट्टा लगाते हैं तो पौने का पट्टा इसके ऊपर इस तरीके से फिट होता है, तो साइड में से फिर गैप पड़ती है, तो वो गैप हमको यहाँ पर नहीं दिखाई देगी। तो इसके लिए हमने ये तीनों साइड पट्टी मारी है। और पीछे की पट्टी मारते वक्त आपको ये ध्यान रखना है कि चैनल जितना यहाँ पर छोड़ देना है, क्योंकि चैनल जो है पूरे इस पार्टी के पीछे तक लेवल में लगती है, तो इतना आपको छोड़ देना है। उसके बाद ये चारों साइड पट्टी लगा देनी है। तो चलिए अब हम इसको फिट कर देते हैं। तो अब जैसे कि आप देख सकते हो कि ये जो खांचे हैं, इन खांचे के अंदर ये कुछ इस तरीके से ये आती है, दोनों साइड से ये बैठ गई हैं। और ये अब हम इसको आसानी से इसके अंदर फिट कर सकते हैं।
आप देख सकते हो कि जो हमने खांचा मारा था वो इसलिए मारा था क्योंकि वो चैनल जो है वो पीछे तक चली जाती है, तो इसलिए हमने वो खांचा मारा था। अब हमको फाइनली सिर्फ स्क्रू लगाने हैं, फिर देखना है कि ये सही से ऑपरेट हो रहा है या फिर नहीं। तो अब हमको इसको बंद करने के लिए ये जो नीचे दिया हुआ इसको हमको सिर्फ खींचना है। इसको खींच के थोड़ा ऊपर इस, इसके मैं आपको बताना चाहूँगा किस तरीके से, जो मैंने आपको बटन बताए थे उनको इस तरीके से पकड़ के खींचना है और थोड़ा सा ऊपर झटका देके नीचे छोड़ देना है, तो ये इस तरीके से बंद हो जाएगा। अब यहाँ पर कभी कभी क्या प्रॉब्लम आती है कि ये जो आप देख सकते हो तो थोड़ी गैप हमारी भी इधर पड़ रही है, तो ये गैप बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। तो होता क्या है कि वो जो हमने चैनल मारी थी वो हमको टच हो रही है, तो इसके लिए हम हमने जो ये एडजस्ट वाले स्क्रू मारे हैं इससे हम इसको उधर उधर खिसका सकते हैं। तो मैं इसको सेट करके आपको दिखाता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि अभी ये फिट हो रहा है, इसलिए मैंने आपको बोला था कि ये जो चैनल होती हैं ये हमको एकदम राइट एंगल में फिट होनी चाहिए। अगर राइट एंगल में नहीं होती थोड़ा हमको प्रॉब्लम करता है, हम इसको इस तरीके से खिसका सकते हैं। तो फाइनली हमारा ये फिट हो चुका है। अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि पीछे अगर आप चाहते हो तो थोड़ी गैप छोड़ सकते हो। यहाँ पर मैंने गैप नहीं छोड़ी है, बट अगर आप एक डोरे की यहाँ पर गैप छोड़ते हो तो थोड़ा ये चलने में थोड़ा और अच्छा चलेगा, क्योंकि आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये घिस रहा है। अभी मेरा ये इसलिए घिस रहा है क्योंकि अभी जो मैंने लेमिनेट लगाया है इसकी फिनिशिंग बाकी है। सो गाइज, मिलते हैं किसी और अच्छे वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।